विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम संघ लोक सेवा आयोग के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसको हम यूपीएससी के नाम से जानते हैं। आज का जो वीडियो है, ये बीए द्वितीय वर्ष के जो विद्यार्थी हैं, उन विद्यार्थियों के लिए बेहद उपयोगी है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सिविल सर्विसेज की या अन्य जो बड़ी परीक्षाएँ आयोजित की जाती हैं, वो इसी आयोग द्वारा आयोजित की जाती हैं। और भारतीय संविधान का जो भाग चौदह है और उसका जो अनुच्छेद 315 से लेकर 323 है, उसके अंतर्गत हम संघ लोक सेवा आयोग के बारे में जो महत्वपूर्ण प्रावधान हमारे संविधान में किए गए हैं, उनके बारे में अध्ययन करेंगे। संघ लोक सेवा आयोग जो है, वो पहली बार 1926 में जो ली कमीशन था, उसकी अनुशंसा के आधार पर सर्वप्रथम भारत में लोक सेवा आयोग है, उसकी स्थापना की गई थी। भारत सरकार अधिनियम जो 1935 था, उसके अंतर्गत federal service federal public services commission का गठन किया गया और इसी अधिनियम के अंतर्गत पहली बार प्रांतीय स्तर पर लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान भी किया गया। 26 जनवरी 1950 को देश में नया संविधान लागू हुआ, उसके साथ ही फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को अनुच्छेद 315 के अधीन स्वायत्त संस्था के रूप में संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया और संघ लोक सेवा आयोग है, उसका नाम दिया गया। अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक के आयोग के संगठन, सदस्यों की नियुक्ति, सदस्यों का कार्यकाल, सदस्यों को पद से हटाने की प्रक्रिया, आयोग की स्वतंत्रता एवं शक्तियों एवं कार्यों के संबंध में वर्णन किया गया है या इन अनुच्छेदों में इनके बारे में प्रावधान किया गया है। अभी सबसे पहले हम यदि आयोग की संरचना को देखें तो आयोग की संरचना के अंतर्गत संविधान में ये कहा गया है कि संघ लोक सेवा आयोग का एक अध्यक्ष होगा और अन्य सदस्य होंगे, जिसका निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा। यदि वर्तमान समय में हम संघ लोक सेवा आयोग की संरचना की बात करें तो वर्तमान समय में इस आयोग में एक अध्यक्ष होता है और इसके अलावा दस अन्य ग्यारह सदस्य आयोग में कार्यरत हैं। संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं और उनकी सदस्यों की योग्यताओं का उल्लेख संविधान में कहीं नहीं किया गया है, परंतु यह आवश्यक है कि संघ लोक सेवा आयोग के आधे जो सदस्य हैं वे ऐसे सदस्य होंगे जिन्हें किसी संघ सरकार या राज्य सरकार के अधीन 10 वर्ष के कार्य का अनुभव प्राप्त हो। यानी यदि हम बात करें संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की योग्यताओं की, तो इस संबंध में भारतीय का जो संविधान है वो इस संबंध में मौन है।
संविधान में इन योग्यताओं के बारे में कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं है, लेकिन इसमें कम से कम आधे सदस्य ऐसे होते हैं जो या तो केंद्र सरकार या राज्य सरकार के अधीन लगभग दस वर्ष तक के जिनको कार्य का अच्छा अनुभव होता है। अध्यक्ष और सदस्यों का जो कार्यकाल है वो छः वर्ष या अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु, यानी जो भी पहले हो तक निर्धारित किया गया है। अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। यानी सदस्यों का जो कार्य सदस्य और अध्यक्ष होता है, उनका कार्यकाल या तो उनका नियुक्ति को छः छः वर्ष का समय पूर्ण हो जाए या उनकी आयु पहले पैंसठ वर्ष हो जाए, यानी इनमें से दोनों में जो भी पहले हो निर्धारित किया गया है। और अध्यक्ष और सदस्यों की जो नियुक्ति का जो अधिकार है वो भारत के राष्ट्रपति को प्रदान किया गया है। राष्ट्रपति आयोग सदस्यों को उच्चतम न्यायालय की सलाह के पश्चात ही हटा सकते हैं। अक्षमता कदाचार के आधार पर सदस्यों को हटाने से पूर्व राष्ट्रपति जो हैं वो उच्चतम न्यायालय से जाँच करवाता है और जाँच रिपोर्ट की अनुशंसा के आधार पर राष्ट्रपति है वो उनको पद से हटा सकता है। संविधान के इस उपबंध के अनुसार उच्चतम न्यायालय द्वारा इस मामले में दी गई सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्य है। उच्चतम न्यायालय द्वारा की जाने वाली जाँच के दौरान राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व दूसरे सदस्यों को निलंबन, निलंबित कर सकता है। इसके अतिरिक्त यदि उसने कार्यकाल के दौरान किसी अन्य विभाग की सेवा स्वीकार कर ली हो तो भी उसको पद से हटाया जा सकता है। तो इसके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय जो परामर्श देता है वो या सलाह देता है वो राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य है। और यदि उच्चतम न्यायालय द्वारा की जाने वाली जाँच के दौरान राष्ट्रपति जो है वो जाँच के दौरान भी इन सदस्यों को निलंबित कर सकता है, ये उसको अधिकार प्रदान किया गया है। और इसी दौरान मान लीजिए कोई आयोग का अध्यक्ष या सदस्य अन्य आयोग की, आयोग का पद ग्रहण कर लेता है तो ऐसे समय में भी उसको उस पद से हटाया जा सकता है। इसके अतिरिक्त यदि उसने कार्यकाल के दौरान किसी अन्य विभाग की सेवा स्वीकार कर ली हो तो भी उसको पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति दो परिस्थितियों में संघ लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर सकता है। जब अध्यक्ष का पद रिक्त हो, दो परिस्थितियों में राष्ट्रपति है वो कार्यवाहक अध्यक्ष की नियुक्ति कर सकता है। पहली कंडीशन क्या होती है? जब अध्यक्ष का पद रिक्त होता है, और दूसरी कंडीशन ये होती है जब अध्यक्ष अपना काम अनुपस्थित या अन्य दूसरे कारणों से नहीं कर पा रहा हो, ऐसी स्थिति में भारत का जो राष्ट्रपति है वो कार्यवाहक अध्यक्ष की नियुक्ति संघ लोक सेवा आयोग के लिए कर सकता है। कार्यवाहक अध्यक्ष जो होता है वो तब तक कार्य करता है जब तक अध्यक्ष पुनः अपने काम को संभाल नहीं लेता है या अध्यक्ष फिर से नियुक्त, नया अध्यक्ष फिर से नियुक्त नहीं हो जाता है, तब तक कार्यवाहक अध्यक्ष है वो अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है। आयोग की स्वतंत्रता और यदि स्वायत्तता के बारे में हम बात करें तो संविधान में संघ लोक सेवा आयोग को निष्पक्ष व स्वतंत्र कार्य करने के लिए कुछ उपबंध हैं वो निर्धारित किए गए हैं। अध्यक्ष और जो सदस्य हैं उनको राष्ट्रपति संविधान में वर्णित आधार पर ही हटा सकता है, इसलिए इन्हें पदावधि की सुरक्षा प्राप्त है। यानी जो निर्धारित प्रक्रिया है उसका पालन करते हुए ही राष्ट्रपति है वो उनको पद से हटा सकता है और ये प्रावधान करते हुए इनके पद की सुरक्षा की गारंटी प्रदान की गई है। दूसरा जो है वो उसके अंतर्गत हालाँकि अध्यक्ष या सदस्य की सेवा की शर्तें राष्ट्रपति तय करते हैं, लेकिन नियुक्ति के बाद, नियुक्ति के बाद इनमें अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। यानी इनके वेतन भत्तों में किसी प्रकार की कोई सामान्य परिस्थितियों में कटौती है वो नहीं की जा सकती। तो दूसरा ये है कि नियुक्ति के बाद इनमें, इनकी सेवाओं में कोई अलाभकारी परिवर्तन है वो नहीं किया जा सकता। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और जो सदस्य हैं उनको वेतन, भत्ते, पेंशन सहित जितने भी खर्चे हैं वो भारत की संचित निधि से प्राप्त होते हैं, इन पर संसद में मतदान नहीं होता। तो तीसरी जो स्वतंत्रता और स्वायत्तता वो ये प्रदान की गई है कि अध्यक्ष और जो अन्य सदस्य होते हैं उनका जो वेतन है वो भारत की संचित निधि से प्रदान किया जाता है और इन, इनके ऊपर संसद में मतदान है वो नहीं हो सकता। चौथी जो सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष जो है वो कार्यकाल के बाद भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन किसी और नियोजन नौकरी का पात्र नहीं हो सकता। कहने का अर्थ ये है कि मान लीजिए एक बार संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष अध्यक्ष रह गया है तो वो कार्यकाल पूर्ण होने के बाद भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार के अधीन किसी और नियोजन यानी नौकरी का पात्र है वो नहीं हो सकता। अगली जो बात, सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी का सदस्य कार्यकाल के बाद संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या किसी राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त होने का पात्र होगा, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य के अधीन नियोजन का पात्र नहीं होगा। तो इसके अंतर्गत ये है कि मान लीजिए संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी है, उसका जो सदस्य है उसका मान लीजिए कार्यकाल पूर्ण हो गया तो वह संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बन सकता है या किसी राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में उसकी नियुक्ति की जा सकती है, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन नियोजन का पात्र नहीं होगा।
संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या सदस्य कार्यकाल के बाद पुनः नियुक्त नहीं किए जा सकते। दूसरे काल एक प्रकार से दूसरे कार्यकाल के लिए इनको नहीं लगाया जा सकता। संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो और जो सदस्य हैं उनको दूसरे कार्यकाल के लिए योग्य नहीं माना गया है। आयोग के यदि हम कार्यों की बात करें तो विभिन्न केंद्रीय सेवाओं हेतु भर्ती की एक एजेंसी है, यूपीएससी है, जो संघ लोक सेवा आयोग द्वारा प्रतियोगी परीक्षाओं का आयोजन किया। केंद्रीय सेवाओं, केंद्र प्रशासित क्षेत्रों की जो लोक सेवाएँ हैं उनमें नियुक्ति के लिए परीक्षाओं का आयोजन करवाना, किसी राज्यपाल के अनुरोध पर राष्ट्रपति की स्वीकृति के उपरांत सभी या किन्हीं मामलों पर राज्यों को सलाह प्रदान करना, किसी राज्य के राज्यपाल के अनुरोध पर राष्ट्रपति की स्वीकृति के उपरांत सभी या किन्हीं मामलों पर राज्यों को सलाह प्रदान करना। आयोग प्रतियोगी परीक्षा के पाठ्यक्रम और परीक्षा प्रक्रिया का निर्धारण करता है। जब दो या दो से अधिक राज्य अपने लिए एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के गठन का अनुरोध करते हैं तो ऐसी स्थिति में संघ लोक सेवा आयोग द्वारा परीक्षा का आयोजन किया जाता है। कुछ सलाहकारी कार्य भी आयोग के द्वारा किए जाते हैं, जिसके अंतर्गत संघ लोक सेवा आयोग संघ सरकार की एक सलाहकारी संस्था के रूप में कार्य करता है। सिविल सेवा पर कार्रवाई हेतु संघ लोक सेवा आयोग से परामर्श लिया जाता है, बाध्यकारी नहीं हो सकता। संघ लोक सेवा आयोग के परामर्श को न मानने पर सरकार द्वारा संसद में उसका लिखित कारण बताना आवश्यक होता है। केंद्रीय जो लोक सेवक होते हैं, यानी केंद्रीय लोक सेवकों व अखिल भारतीय सेवकों की जो पदोन्नति है उसके संदर्भ में भी लोक सेवा आयोग से परामर्श लिया जाता है। अखिल भारतीय सेवकों की प्रतिनियुक्ति, इनके विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई के संबंध में भी संघ लोक सेवा आयोग है वो अपना परामर्श जारी करता है। सेवाओं में स्थानांतरण यानी राज्य सेवाओं से अखिल भारतीय सेवाओं में करने के संबंध में भी संघ लोक सेवा आयोग द्वारा परामर्श लिया जाता है तथा साक्षात्कार भी संघ लोक सेवा आयोग ही के द्वारा ही आयोजित किए जाते हैं। सेवाओं के पाठ्यक्रम, परीक्षाओं के प्रारूप में परिवर्तन की अनुशंसा संघ लोक सेवा आयोग द्वारा कार्मिक मंत्रालय को भेजी जाती है। कार्मिक मंत्रालय द्वारा संघ लोक सेवा आयोग के परामर्श से ही सेवाओं के कैडर का विभाजन है वो किया जाता है। अब यदि हम आयोग की शक्तियों की बात करें तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि संघ लोक सेवा आयोग की महत्वपूर्ण जो शक्तियां हैं या जो भूमिका है वो एक सलाहकारी संस्था के रूप में भी है।
जैसे कार्य करता है। संघ लोक सेवा आयोग भारत में सिविल सेवकों की भर्ती की एक प्रकार से संस्था है। संघ लोक सेवा आयोग की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निष्पक्ष और तटस्थ रूप से सेवाओं हेतु भर्ती करना है। एक लोकतांत्रिक देश में सरकारी सेवाओं में तटस्थ और निष्पक्ष नियुक्ति बेहद महत्वपूर्ण होती है, ताकि सरकार में बैठे लोग सरकारी सेवाओं पर नियंत्रण न कर सकें। आयोग की कुछ सीमाएँ हैं, उन सीमाओं के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। जैसे भारत का जो सीएजी है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, वह चुनाव आयोग के समान ही संघ लोक सेवा आयोग की भूमिका अत्यधिक महत्वपूर्ण और सराहनीय है। यदि संघ लोक सेवा आयोग की निम्नलिखित कमियों की तरफ़ ध्यान यदि हम डालें तो कुछ कमियाँ भी नज़र आती हैं, जिनको हम सीमाओं के रूप में देख सकते हैं। जैसे सरकार ने नौकरियों में आरक्षण प्रदान करते समय संघ लोक सेवा आयोग से परामर्श नहीं लिया। ग्रुप सी और डी की सेवाओं की भर्ती संघ लोक सेवा आयोग द्वारा नहीं की जाती। अनेक सार्वजनिक संस्थानों, इसरो, डीआरडीओ जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं आदि से संबंधित नियुक्तियाँ संघ लोक सेवा आयोग नहीं करता है। राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग के दायरे से किसी पद, सेवा व विषय को हटा सकता है। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अखिल भारतीय सेवा, केंद्रीय सेवा व पद के संबंध में नियम बना सकता है, जिसके लिए संघ लोक सेवा आयोग से परामर्श की आवश्यकता नहीं है। परंतु इस तरह के नियम को राष्ट्रपति को कम से कम चौदह दिनों के लिए संसद के सदन में रखना होता है। संसद इसे संशोधित या निरस्त है वो कर सकती है। तो ये आज के इस वीडियो में हमने संघ लोक सेवा आयोग के संगठन, उनकी संरचना, उनके सदस्यों की संख्या, उनका कार्यकाल, पदावधि हटाने की प्रक्रिया, उनकी शक्तियाँ, इन सब के बारे में, उनकी सीमाएँ, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है। इस तरह के वीडियो हैं वो आगे जारी रहेंगे। धन्यवाद।